बत्तीस का खतियान एक तो कभी लागू होना नहीं है। सोरेन ने खुद विधानसभा में बोला हम लागू नहीं कर सकते हैं, हाईकोर्ट की तलवार लटकी हुई है। तो लोगों को झुंझुना है, लोगों को राजनीतिक स्टंटबाजी है। नवी अनुसूची में शामिल कराएँगे, माने बैकडोर से घुसाएँगे। इनको पता है कोई भी कोर्ट इसको मान्य नहीं करेगी कि झारखंड में जितनी सरकारी गैर सरकारी नौकरियाँ हैं उसका 90 प्रतिशत हिस्सा ग्रामीण क्षेत्रों को दे दिया जाए।
नौकरी केवल ये नहीं न है कि जा करके गाँव में हम कंबल बांट रहे हैं, बांट देंगे। हम तो कह रहे हैं कि भाई जो नियोजन नीति बन उन्नीस सौ बत्तीस खतियान में कुछ मान लिया कमी बेशी रह गया, तो जो बनाया है वही उसको सुधारेगा, क्या दिक्कत है उसमें? थोड़ी बहुत कहीं की हो रहा है, गलती हुआ है तो उसको सुधारने में कोई बात नहीं।
अगर हम बात करें अभी हाल के दिनों की, तो हाल में सदन में मुख्यमंत्री कहते हुए नजर आए कि जो युवा कहेंगे वो ये सरकार करेगी, चूँकि नियोजन नीति को हाई कोर्ट से रद्द कर दिया गया, जिसके बाद 2023 में इम्प्लीमेंटेशन ईयर होगा, 2023 होगा वो इम्प्लीमेंटेशन ईयर होगा, तो इसको लेकर के क्या कहिएगा?
बत्तीस का खतियान एक तो कभी लागू होना नहीं है। 27 नवंबर 2002 को पहले ही झारखंड हाईकोर्ट ने इसको खारिज किया है। सोरेन ने खुद विधानसभा में बोला हम लागू नहीं कर सकते हैं, हाईकोर्ट की तलवार लटकी हुई है, अभी कैसे लागू हो जाएगा? तो लोगों को झुंझुना है, लोगों को राजनीतिक स्टंटबाजी है। और ये क्या कहते हैं, हम इसको दिल्ली भेजेंगे, नवी अनुसूची में शामिल कराएँगे, माने बैकडोर से घुसाएँगे। इनको पता है कोई भी कोर्ट इसको मान्य नहीं करेगी, ये खारिज होना है। दूसरा, इनका नियोजन नीति फुस हो गया है, तो इनका तो कोई नीति यहाँ चलने वाला नहीं है, क्योंकि ये एक प्रकार से सरकार चला रहे हैं लूट झूट के लिए। ईमानदारी से काम करते तो इनका ये नीति लागू हो सकता था। इस पर मैं ये सुझाव देना चाहूँगा कि झारखंड में जितनी सरकारी गैर सरकारी नौकरियां हैं उसका 90 प्रतिशत हिस्सा ग्रामीण क्षेत्रों को दे दिया जाए। मान लिया एक लाख नौकरी पुलिस क्लर्क, चपरासी, प्राथमिक शिक्षक, फॉरेस्ट गार्ड आदि का है, एक लाख नौकरी का नब्बे हज़ार नौकरी ग्रामीण क्षेत्रों को दे दिए, दस हज़ार शहर को दे दिए, और नब्बे हज़ार नौकरियों को प्रखंड वाइज कोटा बना के दे दीजिए। जो प्रखंड बड़ा है थोड़ा ज़्यादा, जो छोटा है, उसके बाद बिना खतियान के केवल उसी प्रखंड के आवेदकों से भरिए, ना खतियान की जरूरत होगी ना पहचान के। गांव के लोग इस दूसरे को जानते हैं, कौन लोकल आदमी है, उसका नाम, मकान नंबर, पंचायत, टोला सब रहेगा, तो ये नौकरी आराम से बढ़ जाएगी। लेकिन ये कभी बत्तीस, कभी छत्तीस, कभी ये कभी यो करके टालते टालते यहाँ के शिक्षित बेरोजगारों को वाकई उनके गला घोंटने का एक काम कर रही है। और इस सरकार को तो शर्म से गद्दी छोड़ देना चाहिए।
सालखन मुर्मू से ही रिलेटेड है, उन्होंने कहा है कि सरकार को नियोजन नीति ऐसी बनानी चाहिए जिसमें गांव के लोगों को 90% नौकरी जो है वो वहां पर मिले और 10% सरकार शहरी लोगों को। उसमें गांव के लोगों को मिलेगा तो उसमें ना खतियान की ज़रूरत पड़ेगी ना प्रमाण पत्र की ज़रूरत पड़ेगी। तो 1932 अगर लागू नहीं भी होता है तो खतियान की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ना प्रमाण पत्र की ज़रूरत पड़ेगी।
देखिए, ये अव्यवहारिक बात ये ठीक नहीं है, ऐसा अव्यवहारिक बात है, कुछ बात होनी चाहिए व्यवहारिक। नौकरी केवल ये नहीं न है कि जा करके गांव में हम कंबल बांट रहे हैं, बांट देंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं, वो चीज़ें हैं, उसको ध्यान देने की ज़रूरत है कि भाई नौकरी बांट रहे हैं कि जा करके हम बांट दे रहे हैं पूरा ही करा करके। वृद्धा पेंशन बांट लेने के लिए तो फार्म होगा, प्रक्रिया तहत गुजरना पड़ता है, तो हम गांव के लोगों को नब्बे परसेंट देंगे। भाई नियुक्ति में जो प्रक्रिया है, कानूनी जो चीज़ें हैं, उन चीज़ों को ध्यान देना चाहिए। हाँ, हम तो कह रहे हैं कि भाई जो नियोजन नीति बन उन्नीस सौ बत्तीस खतियान में कुछ मान लिया कमी बेशी रह गया, तो जो बनाया है वही उसको सुधारेगा, क्या दिक्कत है उसमें? वो बात को सामने लाना चाहिए। इसीलिए मैं कहूँगा कि सालखन मुर्मू जैसे तरीके लोगों को, बेसरा साहब जैसे लोगों को, भाई कि देखिए आप लोग इस राज्य को, आप लोग का बहुत बड़ा योगदान रहा है, तो आप उसको बताएं। केवल आप उसको उसके लिए आप अगर केवल केवल आलोचना करेंगे, आलोचना करेंगे तो भाई आप इस पर हम क्या सोचेंगे? तब तो हम आप सोचेंगे कि भाई आप एक विपक्ष का ही रोल कर रहे हैं, आप अनुभवी लोग हैं, आप बतावें उसको। और हेमंत सोरेन इतना सरल और इतना ये है, मैं कहना चाहूँगा आपको कि देखिए मैं विधायक नहीं हूँ, लेकिन उनके उनके चीज़ों को समझाने से वो समझते हैं और यहाँ के प्रति दर्द है। थोड़ी बहुत कहीं की हो रहा है, गलती हुआ है, तो उसको सुधारने में कोई बात।